हाय गाइस, क्या हाल है? सब बढ़िया। तो देखो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं Dhruv Rathee भैया का जो लेटेस्ट वीडियो है on the betting app scam, उसका जो वीडियो का जो थंबनेल है वो क्रिएट करना सीखेंगे Photoshop में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले रिजल्ट्स देख लो। तो अभी जो आप लोग थंबनेल देख रहे हो वो Dhruv Rathee भैया के वीडियो का है, बट अभी जो आप लोग थंबनेल देख रहे हो वो मैंने क्रिएट किया है और दोनों के दोनों एग्जैक्टली सेम लग रहे हैं। और आपको क्या लगता है वो मुझे इस वीडियो के कॉमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना, और अगर आपको भी यही सेम चीज लगता है then channel को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड then उस बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर लेना। और एक बात, उनके वीडियोस का जो थंबनेल है वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। अगर उस थंबनेल का जो इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट है वो अगर कम रहता है then वो चेंज कर देते हैं। तो अभी फिलहाल जो मुझे थंबनेल दिखाई दे रहा है मैं उसी का ब्रेकडाउन वीडियो बनाने वाला हूँ कि आप लोग उसी सेम तरीके का थंबनेल आप लोग कैसे क्रिएट कर सकते हो, और ये थंबनेल इन फ्यूचर चेंज भी हो सकता है। तो वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो देखो सबसे पहले इस थंबनेल को क्रिएट करने के लिए जितने भी चीजें चाहिए होंगे, इमेजेस चाहिए होंगे, वो सबसे पहले गैदर अप कर लेते हैं गूगल से या फिर किसी भी इंटरनेट साइट से। उसके बाद उन सब फोटोज को एक साथ जोड़कर हम लोग ये वाला थंबनेल क्रिएट करेंगे Photoshop में। और आपको इन सब फोटोज को कोई ढूंढने का जरूरत नहीं है। आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर एक गूगल ड्राइव का लिंक मिलेगा, उसमें आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड जितने भी फोटोज है वो उसके अंदर मिल जाएंगे। बट वो जो जिप फाइल है वो फोर डिजिट पासवर्ड प्रोटेक्टेड रहेगा, जिसके नंबर्स मैं आगे रिवील करता जाऊंगा। तो आप लोगों को ये वाला पार्ट बहुत अच्छे तरीके से देखना है, क्योंकि मैं Photoshop का ट्यूटोरियल स्टार्ट होने से पहले पहले इन चारों नंबर्स को मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो आप लोगों को सिंपली उस फाइल को या फिर फोल्डर को डाउनलोड करना है एंड then उसको अनजिप करके आप लोग मेरे साथ ट्यूटोरियल स्टार्ट कर सकते हो। So first of all Dhruv भैया का जो फोटो है वो ग्रीन स्क्रीन पर लिया गया है, क्योंकि इस फोटो को अगर आप लोग अच्छे से देखोगे तो आप लोगों को ग्रीन स्क्रीन के शेड्स दिखाई दे रहे होंगे। उनके बालों में आप लोग अच्छे तरीके से देख सकते हो कि ग्रीन स्क्रीन के शेड्स आ रहे हैं। तो ये अपने आप में ही एक सेपरेट टॉपिक है जिसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो इस चैनल पर जरूर अपलोड करूंगा। तो उस वीडियो के लिए स्टे ट्यून रहना by clicking that subscribe button. तो अभी टॉपिक पर वापस आते हैं। तो मैं अपना खुद का इमेज यूज करूंगा इस थंबनेल में। आप लोग अपना कर सकते हो या फिर उनके बहुत सारे इमेजेस आप लोगों को गूगल पर या फिर उनके थंबनेल्स पर ही मिल जाएंगे, तो आप उन्हीं का भी यूज कर सकते हो। सेकेंडली जो टेक्सचर्ड ब्लू बैकग्राउंड है वो आप लोगों को गूगल पर ही देखने को मिल जाएगा, तो वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। थर्डली ब्लू बैकग्राउंड के पीछे अगर आप लोग अच्छे तरीके से देखोगे तो कसिनो में जो स्मॉल व्हील का इस्तेमाल किया जाता है, जिसको रोलेट भी कहते हैं, उसका भी एक इमेज है, तो उसको भी हम लोगों ने डाउनलोड कर लिया है। फोर्थली आते हैं लेफ्ट साइड पर, तो आप लोगों को यहाँ पर एकदम पीछे दिखाई दे रहा होगा कि ब्लैक एंड रेड कलर के टेक्सचर्स बैकग्राउंड देखने को मिल रहे हैं। तो मैंने इन दोनों इमेजेस को डाउनलोड किए हैं। जो भी आप लोगों को अच्छा लगता है या फिर मुझे अच्छा लगता है वो मैं इस ट्यूटोरियल में यूज कर लूंगा। फिफ्थली ये जो फ्लेम्स के इमेजेस है वो भी आप लोगों को गूगल पर देखने को मिल जाएंगे, तो मैंने इन दोनों इमेजेस को डाउनलोड किया है।
सिक्सली ये जो हैकर का जो इमेज है जिसने रेड हुडी और एक मास्क पहना हुआ है, तो मुझे बहुत ढूंढने के बाद ये जो एग्जैक्टली सेम इमेज है वो मुझे मिला है, तो वो भी हम लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। सिक्सली ये जो स्मार्टफोन है उसके लिए हम लोगों ने ये वाला इमेज डाउनलोड किया है और इसके सिर्फ और सिर्फ स्मार्टफोन जो पार्ट है उसी को यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। एंड लास्टली ये जो बेटिंग एप्स है उनके लोगोस को भी मैंने डाउनलोड किया है ताकि यहाँ पर हम लोग पेस्ट कर सके या फिर डाल सके। तो हम लोगों ने सब कुछ डाउनलोड कर लिया है। अभी हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ इन सारे चीजों को Photoshop में जोड़कर कुछ इस तरीके का थंबनेल क्रिएट करना है। और उससे भी पहले ये रहा इस फोल्डर का लास्ट पासवर्ड, तो आप लोगों को सिंपली उस फोल्डर को डाउनलोड कर लेना है एंड then उसको ओपन कर लेना है और मेरे साथ ये वाला ट्यूटोरियल आप लोग स्टार्ट कर सकते हो। और आप लोगों को सबसे पहले Photoshop ओपन कर लेना है। Then आप लोगों को सिंपली उस न्यू फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। Then आप लोगों को यहाँ पर प्रीसेट साइज सिलेक्ट करना होगा। तो आप लोग सिंपली 1920 इंटू 1080p वाला जो प्रीसेट साइज है उसको आप लोगों को सिलेक्ट करना है। आप लोग 1280 इंटू 720p वाला जो पिक्सल साइज है उसको सिलेक्ट मत करना, क्योंकि अगर आप इस रेजोल्यूशन को सिलेक्ट करोगे then आपका भी थंबनेल कुछ Dhruv Rathee भैया के जैसे पिक्सेलेटेड देखने को मिलेगा जब आप उनको बड़े स्क्रीन पर देखोगे। और इसके पीछे का जो रीजन है वो मैंने अपने प्रीवियस थंबनेल ट्यूटोरियल वीडियोस में आप लोगों को बताया है, तो उन सब वीडियोस को इस वीडियो के बाद आप लोग चेकआउट कर सकते हो। उन वीडियोस में मैंने इन डिटेल में समझाया है कि क्यों होता है, तो इसके बाद उन सब वीडियोस को आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो। उनके लिंक्स आप लोगों को इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है उसमें मिल जाएंगे। Then उसके बाद आप लोगों को सिंपली इस प्रीसेट का कोई भी नाम दे देना है, जैसे कि मैं देने वाला हूँ Dhruv Rathee thumbnail breakdown 03। और आप लोगों को इसके नीचे जितने भी पैरामीटर्स है उनको कोई भी छेड़छाड़ करना नहीं है। आप लोगों को सिंपली उस क्रिएट वाले ऑप्शन पर उसके बाद आप लोगों को क्लिक करना है। तो उसके बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इन एक्स्ट्रास को हाइड करने के लिए आप लोग सिंपली कमांड एच प्रेस कर सकते हो। बाय the way मैं मैक यूज कर रहा हूँ, इस वजह से मैं कंट्रोल के जगह कमांड बोलूंगा और ऑल्ट के जगह ऑप्शन बोलूंगा। और आपको कोई टेंशन लेने का बात नहीं है, मैं ऊपर सब कुछ डालता जाऊंगा। और हम लोग सबसे पहले तो राइट साइड क्रिएट करेंगे, उसके बाद हम लोग लेफ्ट साइड क्रिएट करेंगे। तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले उनका जो थंबनेल है वो यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं। उसके बाद इस थंबनेल को हमारे इस थंबनेल के साथ एडजस्ट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। तो सबसे पहले यहाँ पर बीच का जो ये ब्लैक कलर का जो बार है उसको यहाँ पर पहले बना लेते हैं। तो वो क्रिएट करने के लिए आप लोगों को सिंपली ये जो रेक्टेंगल टूल है इसको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक इस तरीके का एक रेक्टेंगल बना लेना है कुछ इस तरीके का। और इसके फील को आप लोगों को सिंपली कर देना है जीरो पिक्सल और इसके कलर को यहाँ पर ब्लैक चूज कर लेना है कुछ इस तरीके से। एंड then आप लोगों को सिंपली ये जो वी करके सिलेक्शन टूल आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो, कमांड टी से इसको ट्रांसफॉर्म इफेक्ट ला सकते हो और इसको यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो इसके ऊपर। तो कुछ इस तरीके का एडजस्ट हो जाने के बाद हम लोग सबसे पहले तो इसके पीछे टेक्सचर्स डालेंगे, तो वो टेक्सचर वाला इमेज यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं। तो वो इंपोर्ट करने के बाद आप लोगों को सिंपली इसको इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है और इसको इसके पीछे डाल देना है। और यहाँ पर एक्स्ट्रा जो पार्ट्स है इनको इस इरेजर टूल से आप लोगों को इसको सबसे पहले तो रेस्टराइज कर लेना है और इसको यहाँ पर इंक्रीज कर लेना है। और आपको सबसे पहले तो यहाँ पर एक बार टैप करना है, then shift hold करके यहाँ पर एक बार टैप करना है, तो ये एक साथ में पूरा का पूरा इरेज कर देगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके पीछे जो यहाँ पर देख सकते हो ये जो रोलेट है इसको यहाँ पर डालेंगे, तो वो डालने के लिए इसका भी इमेज मैंने डाउनलोड करके रखा है। तो इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसको अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेते हैं। तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट्स है उनको भी इरेज कर देंगे कुछ इस तरीके से, इसको रेस्टराइज करके यहाँ तक इसको इरेज करेंगे कुछ इस तरीके से। वो हो जाने के बाद इसका जो ब्लेंडिंग ऑप्शन है ओपेसिटी के अंडर इसको हम लोग कर देंगे ओवरले और इसके ओपेसिटी को कर देंगे 40%। तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि हम लोगों ने जो ब्लू बैकग्राउंड डाउनलोड किए थे ये वाला बैकग्राउंड यहाँ पर डालेंगे और इसको यहाँ से 90% रोटेट कर देंगे और इसको यहाँ पर एडजस्ट करेंगे और इसको इस मिडिल वाले ये जो रेक्टेंगल है इसको इस साइड पर लेकर जाएंगे कुछ इस तरीके से। और इसके एक्स्ट्रा पार्ट्स को भी सबसे पहले तो इरेज कर लेते हैं इरेजर टूल से और इसको रेस्टराइज कर लेते हैं। Then इसका जो ओपेसिटी के अंडर ब्लेंडिंग ऑप्शन है इसको कर देना है colour burn. By the way मैंने उनके और दो वीडियोस का जो थंबनेल है उनका भी ब्रेकडाउन वीडियो इस चैनल पर अपलोड किया है, तो इस वीडियो के बाद उन दोनों वीडियोस को आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो। जो भी आप लोगों को पसंद हो उनके लिंक्स आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएंगे। और उसी के साथ साथ उनके वीडियोस में जो एनिमेशंस यूज होते हैं उनका भी ब्रेकडाउन वीडियो इस चैनल पर मैंने अपलोड किया है, तो इस वीडियो के बाद उन सब वीडियोस को भी आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो। लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। और अभी टॉपिक पर वापस आते हैं। तो उसके बाद आप लोगों को सिंपली दूसरा जो ब्लू कलर का बैकग्राउंड था वो भी यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। वो इंपोर्ट करने के बाद आप लोगों को सिंपली इसको एडजस्ट कर लेना है अच्छे तरीके से एंड then इसको इस मिडिल वाले लेयर के नीचे लेकर चले जाना है और इसके एक्स्ट्रा पार्ट्स को भी इरेज कर देना है और इसको कर देना है मल्टीप्लाई। तो ये हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली ये वाला जो लेयर है इसको बंद करना है और इस लेयर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर चले जाना है ब्लर टूल पे और इसको कर देना है ब्लर। और यहाँ पर स्ट्रेंथ आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हो, मैंने यहाँ पर रखा है 70%, आप लोग जो भी रखना चाहते हो वो यहाँ पर रख सकते हो। कुछ इस तरीके से ब्लर करने के बाद आप लोग अगर इसको ऑन करोगे then इसका आप लोग इसको भी थोड़ा सा ब्लर कर सकते हो और इस लेयर के ओपेसिटी को भी आप लोग 70% कर सकते हो, जो भी आपका मन हो। एंड then इसको थोड़ा सा आप लोग इंक्रीज कर सकते हो अराउंड 60% या फिर सेवेंटी परसेंट करके देख सकते हो। कुछ इस तरीके का आपका यहाँ पर देख सकते हो कि वो जो है वो यहाँ पर थोड़ा सा ज्यादा विजिबल हो रहा है, तो देखने में अच्छा लगेगा। Then आप लोगों को सिंपली क्या करना है कि ऊपर यहाँ पर आप लोग उनके वीडियोस में देख सकते, मतलब थंबनेल में देख सकते हो कि यहाँ पर ब्लैक के शेड्स आ रहे हैं, तो वो यहाँ पर लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि इस रेक्टेंगल टूल से यहाँ पर एक कुछ इस तरीके का रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे और इसको यहाँ पर एडजस्ट करेंगे। सॉरी, इसको कमांड जेड करते हैं और इस रेक्टेंगल के लेयर को ऊपर लेकर चले आते हैं। कमांड टी करके इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से एडजस्ट करेंगे। इसके पिक्सल को कर देना है, स्ट्रोक को कर देना है जीरो। Then आप लोगों को सिंपली इसके फिल के कलर को सिलेक्ट करना है। Then आप लोगों को ग्रेडियंट चूज करना है एंड then आप लोगों को सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर माइनस नाइनटी डिग्री कर देना है। Then ये ऊपर चला जाएगा और आप लोगों को सिंपली यहाँ पर इसका जो ब्लेंडिंग ऑप्शन है इसको मल्टीप्लाई कर देना है एंड then इसके ओपेसिटी को आप लोग अराउंड 90 परसेंट रख सकते हो, 90 या फिर 70 परसेंट करके देख सकते हो, 40 परसेंट फोर्टी परसेंट ठीक रहेगा। Then आप लोगों को सिंपली इसके एक्स्ट्रा पार्ट्स को इरेज कर देना है। तो हमारा राइट साइड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम लोगों को फोटो इंपोर्ट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे कि मैं अपना फोटो यहाँ पर इंपोर्ट करता हूँ, आप लोग अपना फोटो यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हो। मैं इस फोटो का इस्तेमाल करूंगा और इसको यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से एडजस्ट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके का एडजस्ट हो जाने के बाद यहाँ पर ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करना है। Then यहाँ पर सिलेक्ट सब्जेक्ट करना है। तो ये ऑटोमेटिकली आपका सब्जेक्ट को पूरा का पूरा सिलेक्ट कर देगा। Then आप लोगों को सिंपली यहाँ पर मास्क का जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करना है। Then आप लोगों को सिंपली कमांड टी से इसको रिपोजिशन कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो ये हो जाने के बाद आप लोग उनके फोटोज में एक चीज देख सकते हो कि यहाँ पर शेडो आ रहा है। तो हम लोग सिंपली इसका जो ड्रॉप शेडो है उसको एनेबल करेंगे। डबल क्लिक करते हैं तो लेयर स्टाइल ओपन हो जाएगा और यहाँ से एकदम लास्ट में आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा ड्रॉप शेडो का, तो इसको एनेबल करना है। तो कुछ इस तरीके का शेडो आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसको हम लोग थोड़ा सा इसके एंगल को हम लोग एडजस्ट करते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का ड्रॉप शेडो देखने को मिल रहा है। आप लोग यहाँ पर इनके पैरामीटर्स को चेंजेस करके आप लोग अपना ड्रॉप शेडो जो भी आप लोगों को पसंद है वो आप लोग क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर मैं ओके प्रेस कर देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा ये वाला जो पार्ट है वो काफी ज्यादा डार्क हो चुका है। तो मैं अपना फोटो यहाँ पर सिलेक्ट करके रखूंगा और यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं डॉच टूल को और इसको सबसे पहले तो रेस्टराइज कर लेते हैं। और यहाँ पर मैं इस पार्ट को थोड़ा सा इसका जो एक्सपोजर है उसको थर्टी परसेंट यहाँ पर मैंने रखा है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको अप्लाई करूंगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो राइट साइड वाला जो पार्ट है वो एकदम क्रिएट हो चुका है। उनके यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर हम लोगों का है पीछे वो वाला जो रोलेट है वो भी दिखाई दे रहा है। सब कुछ अच्छे तरीके से हो चुका है। अभी हम लोगों को ये वाला जो लेफ्ट साइड वाला जो पार्ट है वो क्रिएट करना है। तो वो क्रिएट करने के लिए उनके थंबनेल पर देख सकते हो कि एकदम पीछे से स्टार्ट करते हैं, ब्लैक और रेड कलर के जो बैकग्राउंड है उनसे ये ये वाला जो पार्ट है वो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आप लोगों को यहाँ पर जो रेड बैकग्राउंड वन है उसको यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। तो वो इंपोर्ट हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली उसको एडजस्ट करना है कुछ इस तरीके से। इस साइड में भी आप लोगों को इसको एडजस्ट करना है कुछ इस तरीके से और इसको मैं हॉरिजॉन्टल फ्लिप कर देता हूँ तो कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो उसके बाद आप लोगों को सिंपली ये जो नीचे जो बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है इसको अनलॉक करना है और इस लेयर को डिलीट कर देना है। Then आप लोगों को ये वाला जो रेड कलर का जो बैकग्राउंड है इसको सिलेक्ट करके आप लोगों को एकदम नीचे इसको डाल देना है कुछ इस तरीके से। बाय the way आप लोगों को नेक्स्ट कौन से क्रिएटर का थंबनेल या फिर वीडियो एनिमेशन ब्रेकडाउन चाहिए वो मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। मैं कोशिश करूंगा कि इन फ्यूचर उन सब टॉपिक्स के ऊपर मैं वीडियोस अपलोड करूं। तो अभी टॉपिक पर वापस आते हैं। तो ये रेड बैकग्राउंड अच्छे तरीके से एडजस्ट हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली और एक जो रेड बैकग्राउंड था उसको यहाँ पर इंपोर्ट करना है। Then आप लोगों को यहाँ पर इसको अच्छे तरीके से एडजस्ट करना है। वो हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली इसको लेकर नीचे एकदम लेकर चले जाना है कुछ इस तरीके से। Then इसके ओपेसिटी के अंडर जो ब्लेंडिंग ऑप्शन है इसको कर देना है विविड लाइट। तो वो होने के बाद आप लोगों का बैकग्राउंड कुछ इस तरीके का हो जाएगा। तो अभी हम लोगों को सबसे पहले तो क्या करना है कि ये जो ब्लर टूल है इसको सिलेक्ट करना है, इसको रेस्टराइज करना है। Then इसको यहाँ पर सबसे पहले तो ब्लर कर देना है। ये वाला जो बैकग्राउंड है उसको बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लर करना है। तो ये सारा कुछ होने के बाद हम लोग यहाँ पर उनके थंबनेल पर देखते हैं कि यहाँ पर देख सकते हो फायर के इमेजेस आ रहे हैं या फिर फ्लेम्स आ रहे हैं। तो हम लोगों ने भी फायर के फ्लेम्स डाउनलोड किए थे, मतलब इमेजेस डाउनलोड किए थे, फ्लेम्स के इमेजेस। तो हम लोगों को यहाँ पर वो इंपोर्ट कर लेना है। Then उसको इस तरीके से आप लोगों को एडजस्ट कर लेना है अच्छे तरीके से। वो एडजस्ट हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली एंटर प्रेस कर देना है। Then ये हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली ये जो फायर है उसके अंडर जो ब्लेंडिंग ऑप्शन है वो यहाँ पर कर देना है। लीनियर डॉट जो एड है वो यहाँ पर कर देना है। Then वो कुछ इस तरीके का हो जाएगा। तो ये सारा कुछ हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ से रेक्टेंगल टूल सिलेक्ट करना है। यहाँ पर कुछ इस तरीके का एक रेक्टेंगल क्रिएट करना है। वो क्रिएट करने के बाद आप लोगों को एंटर प्रेस करना है, सिलेक्शन टूल सिलेक्ट करना है एंड then यहाँ पर जो इसका जो स्ट्रोक है इसको जीरो पिक्सल कर देना है। Then इसके फिल के अंडर जो ग्रेडियंट है उसको ऑन करना है और, और इसको इस तरीके का रहने देना नीचे से और इसके 90 डिग्री यहाँ पर रहने देना एंड then इसके ब्लेंडिंग ऑप्शन को कर देना मल्टीप्लाई एंड then इसको एकदम नीचे लेकर चले जाना इस फायर के ऊपर। इसके ओपेसिटी को 100% ही रहने देना। आप लोगों को फिर से ये जो रेक्टेंगल टूल है उससे यहाँ पर आप लोगों को एक रेक्टेंगल क्रिएट करना है कुछ इस तरीके का और इसके अंडर आप लोगों को यहाँ पर सिलेक्शन टूल फिर से सिलेक्ट करना है और इसको ग्रेडियंट रहने देना। इसके फिल के अंदर जाना और इसको यहाँ पर जीरो डिग्री कर देना कुछ इस तरीके का और इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देना। तो इसको अराउंड एट्टी परसेंट करके देखते हैं, कुछ इस तरीके का हो जाएगा। बाय the way अगर आप लोगों ने इस वीडियो को इतना तक देख ही लिया है और कुछ नया जानने या फिर सीखने को मिला है then consider करना कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर सब्सक्राइब कर ही रहे हो then bell icon को भी ऑल पे प्रेस कर लेना, क्योंकि इन फ्यूचर में इस चैनल पर Photoshop के कोर्सेज के ट्यूटोरियल्स अपलोड करूंगा जिससे आप लोगों को बहुत कुछ जानने या फिर सीखने को मिलेगा। तो उन सब वीडियोस के लिए आप लोग स्टे ट्यून रहना। Then ये वाला जो पार्ट है इसको भी हम लोगों को डार्क बनाना है, तो वो भी यहाँ से हम लोग कर सकते हैं इस रेक्टेंगल टूल से ही। कुछ इस तरीके का यहाँ पर रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे एंड then इसके डिग्री को हम लोग क्या करेंगे कि इसको यहाँ पर रोटेट करके देखते हैं तो कुछ इस तरीके का हो गया है। यहाँ पर देख सकते हो 163 डिग्री पे हम लोगों को इसको यहाँ पर इसके भी ब्लेंडिंग ऑप्शन को कर देना है मल्टीप्लाई, तो कुछ इस तरीके का हो जाएगा। इसके भी ब्लेंडिंग ऑप्शन को मतलब ओपेसिटी को 80% करके देखते हैं तो कुछ इस तरीके का हो जाएगा। Then इसके ओपेसिटी को 90% करके देखते हैं तो कुछ इस तरीके का हमारा जो थंबनेल है वो क्रिएट हो गया है। तो अभी हम लोगों को इसको ब्लर करना है, तो वो करने के लिए हम लोग फिर से ब्लर टूल का इस्तेमाल करेंगे और इसको सबसे पहले तो रेस्टराइज कर लेते हैं और इस फायर वाले इमेजेस को आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है इस इमेज को। Then यहाँ पर आप लोग ब्लर कर सकते हो, तो कुछ इस तरीके से ब्लर हो जाने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ इस तरीके का हो गया है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि ये जो है ये टेक्स्ट यहाँ पर सबसे पहले तो डाल लेंगे, तो उसके लिए हॉरिजॉन्टल टेक्स्ट टूल या फिर टाइप टूल आप लोगों को सिलेक्ट करना है, टैप करना है। Then यहाँ पर स्टॉप लिख लेना है और यहाँ पर एक्सक्लेमेटरी साइन आप लोगों को दे देना है कुछ इस तरीके से और इसको ऊपर लेकर चले आना है और इसके कलर को यहाँ पर व्हाइट कलर सिलेक्ट कर लेना है। और आप लोग कोई सा भी फॉन्ट यहाँ पर चूज कर सकते हो। मैंने यहाँ पर जो भी फॉन्ट चूज किया है आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। पूरा का पूरा इसको वाइट बना लेना है। Then इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से एडजस्ट करना है। वो होने के बाद आप लोग इसको ऑफ करके इसको स्ट्रेच कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो वो हो जाने के बाद आप लोग इस इमेजेस को ऑफ कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके का हमारा जो है वो टेक्स्ट आ चुका है। अभी हम लोगों को यहाँ पर क्या करना है कि इसको ऊपर लेकर चले जाते हैं। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो मेन जो फायर का इमेज है वो यहाँ पर इंपोर्ट करना है। तो वो यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं, इसको एनेबल कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से इसको एडजस्ट करने के बाद आप लोगों को एंटर प्रेस कर देना है और इसको यहाँ पर डाल देते हैं। और इसके ब्लेंडिंग ऑप्शन के अंडर आप लोगों को इसको कर देना है लीनियर डॉज ऐड और इसको फिर से आप लोगों को कमांड जे प्रेस करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेना है और इसके ओपेसिटी को कर देना है फिफ्टी परसेंट और इसको इसके ऊपर डाल देना है इसको भी। तो कुछ इस तरीके का हमारा जो है वो बन चुका है। इसको अगर आप लोग ऑफ करोगे तो कुछ इस तरीके का होगा। इसको एनेबल, इसको अराउंड थर्टी परसेंट करके देखते हैं। तो कुछ इस तरीके का बनने के बाद आप लोगों को करना क्या है कि इसको ऑफ कर लेना है और इसको चूज करके रखना है। इस ऊपर वाला जो डुप्लीकेट वाला जो फायर है उसको चूज करके रखना है और यहाँ पर ब्लर टूल को सिलेक्ट करना है। Then आप लोगों को इसको भी ब्लर कर देना है। तो वो यहाँ पर ब्लर करने के बाद कुछ इस तरीके का हमारा थंबनेल दिखाई दे रहा है। तो अभी हम लोगों को ये जो है इसको यहाँ पर इंपोर्ट करना है और ये ये वाला जो ब्लर है इसको और ज्यादा करने से अच्छा होगा। तो हम लोग फिर से और एक बार ब्लर करके देखते हैं। तो अभी हमारा सब कुछ हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो। अभी हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ ये जो हैकर का जो इमेज है वो यहाँ पर इंपोर्ट करना है। तो वो सबसे पहले यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं। तो वो इंपोर्ट हो जाने के बाद इसके ओपेसिटी को अराउंड सेवेंटी परसेंट कर लेना है। Then आप लोगों को सिंपली कमांड टी से जो ट्रांसफॉर्म इफेक्ट है उससे इसको अच्छे तरीके से एडजस्ट करना है। Then आप लोगों को सिंपली इसको हंड्रेड परसेंट कर लेना है, एंटर प्रेस कर देना है, कमांड जीरो प्रेस करते हैं। अभी इसका बैकग्राउंड जो है उसको रिमूव करना है। तो उसके लिए हम लोग सिंपली ये जो ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल है उसको सिलेक्ट करना है। इस लेयर को सिलेक्टेड रखना, सिलेक्ट सब्जेक्ट करना है। Then ये सिलेक्ट कर लेगा। Then यहाँ पर मास्क का जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करना है। Then ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा। Then अभी आप लोग एक चीज देख सकते हो कि ये वाला जो इमेज है वो काफी ज्यादा यहाँ पर लाइट आ रहा है, या फिर कह सकते हो कि ये वाला बहुत ही ज्यादा डल लग रहा है, लेकिन ये वाला जो इमेज है वो काफी ज्यादा मतलब आई अट्रैक्टिंग लग रहा है। तो वो बनाने के लिए आप लोग क्या कर सकते हो कि बाय the way मैंने दूसरे कंटेंट क्रिएटर्स का भी एनिमेशन ब्रेकडाउन वीडियो इस चैनल पर अपलोड किया है। तो इस वीडियो के बाद जो भी आप लोगों को पसंद आता है वो आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो। उनके लिंक्स आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएंगे। तो अभी टॉपिक पर वापस आते हैं। तो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो कि सिंपली ये जो है यहाँ पर आप लोगों को जाना है। Then आप लोगों को सिंपली ये जो कर्व्स है ये सिलेक्ट करना है। Then ये सिर्फ इस लेयर के लिए रखना है, ये जो लेयर है उसके लिए क्लिपिंग मास्क ऑन कर देना है। Then आप लोगों को यहाँ पर आरजीबी से आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ रेड सिलेक्ट करना है। Then आप लोगों को कुछ इस तरीके का एक कर्व बना लेना है। यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके का कर्व बनाना है। तो वो हो जाने के बाद आप लोगों को फिर से यहाँ पर जाना है और यहाँ पर ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट पे जाना है। तो यहाँ पर इसको भी इस लेयर के लिए क्लिपिंग मास्क ऑन कर देना है। Then इसके ब्राइटनेस को थोड़ा सा इंक्रीज करना है और इसके कॉन्ट्रास्ट को आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर इंक्रीज कर सकते हो। इसको अगर हम लोग एकदम ऊपर लेकर आ जाते हैं, कुछ इस तरीके का हमारा हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर इसके ब्राइटनेस को थोड़ा सा घटा देते हैं तो हमारा यहाँ पर कुछ इस तरीके का बन चुका है। अभी हम लोग क्या करते हैं कि इसको यहाँ पर ऑफ करते हैं। ये जो नीचे वाला जो फायर था इसको यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, ब्लर टूल सिलेक्ट करते हैं, इसको अराउंड 80% कर लेते हैं स्ट्रेंथ को और इसको भी ब्लर कर देते हैं। Then कुछ इस तरीके का हमारा इमेज दिखाई दे रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे कि ये इस तरीके का लग रहा है कि ये फोकस में है, ये जो है ये फोकस में है। तो उसके बाद हम लोगों को यहाँ पर इंपोर्ट क्या करना है कि ये जो है ये हम लोगों को इंपोर्ट करना है। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि ये जो इमेज है इसको यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। Then इस इमेज को ऊपर लेकर चले आना है कुछ इस तरीके से। Then इसको कमांड टी से इसको कुछ इस तरीके का बना लेना है। Then इसको यहाँ से ये वाला जो पार्ट है हमें सिर्फ ये वाला पार्ट चाहिए, ये सब तो नहीं चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग पेन टूल सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर आप लोगों को एक इस तरीके का एक मास्क बनाकर इसको सेपरेट करना है। तो ये वाला जो पार्ट है ये आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से करना है। मैं यहाँ पर रफली एक मास्क बना रहा हूँ, आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से इसको यहाँ पर मास्क आउट करना है, सिलेक्शन करना है इस पेन टूल से। तो कुछ इस तरीके का सिलेक्शन हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली ये जो मास्क का जो ऑप्शन है उसको यहाँ पर क्लिक करना है। Then आपका जो मास्क है वो कुछ इस तरीके का क्रिएट हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली कमांड टी प्रेस करना है। Then आप लोगों को सिंपली इसको इस तरीके से यहाँ पर एडजस्ट करना है। तो कुछ इस तरीके का एडजस्ट हो जाने के बाद आप लोगों का जो स्मार्टफोन है वो कुछ इस तरीके का दिखाई देने वाला है यहाँ पर। तो अभी हम लोगों को क्या करना है कि यहाँ पर आप लोग उनके इमेज में एक चीज देख सकते हो, यहाँ पर जो ये जो है ये आप लोगों को यहाँ पर डालने हैं। तो वो डालने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि ये जो रेक्टेंगल टूल है इस पे आप लोगों को राइट माउस क्लिक करना है। Then ये जो इलिप्स टूल है उसको सिलेक्ट करना है। Then आप लोगों को यहाँ पर इलिप्स देखने को मिलेगा। शिफ्ट जब आप प्रेस करोगे तो ये सर्कल बन जाएगा। तो इस तरीके के आप लोगों को सर्कल्स क्रिएट करने होंगे। Then ये जो सर्कल है इसको इस इमेज के ऊपर लेकर चले आना है कुछ इस तरीके से और इसके स्ट्रोक को कर देना है जीरो पिक्सल, इसको कर लेना है व्हाइट। तो ये हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली कमांड जे प्रेस करना है। Then ये एक डुप्लीकेट बन जाएगा। Then आप लोगों को कमांड टी से उसको नीचे लेकर चले आना है कुछ इस तरीके से। तो ये सारा कुछ हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ पर ये जो एप्स के लोगोज है उनको यहाँ पर इंपोर्ट करना है। Then इनको इनके साइज में आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ एडजस्ट करना है। Then इसको आप लोग मल्टीप्लाई कर सकते हो, कमांड टी से इसको कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। और एंड मैं आप लोगों को बता देता हूँ ये जो बेटिंग एप्स है इन पे कभी भी आप लोग पैसा इन्वेस्ट मत करना, ये सब स्कैम होते हैं। ये आप लोगों के पैसे यहाँ पर डूब ही जाएंगे, आप लोगों को कभी भी इन रिटर्न में पैसा नहीं मिलेगा। ये सब कुछ मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है, तो मैं इन सब चीजों को प्रमोट नहीं करता। आप लोगों को ये अच्छे तरीके से जान लेना है। बाय the way guys, आप लोग मेरे सेकंड चैनल को भी जाकर सब्सक्राइब कर सकते हो एंड then bell icon को भी ऑल पे प्रेस कर सकते हो। उसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। वहां पर मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर इन डिटेल वीडियोस अपलोड करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि आसान शब्दों में आप लोगों को हर एक चीज समझ में आ जाए। और उन सब वीडियोस को आप लोग इस वीडियो के बाद चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि अभी अगर आप लोग देखने चले जाओगे then इस वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन कम हो जाएगा। अभी टॉपिक पर वापस आते हैं। तो ये एडजस्ट हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ पर डालना है एस और नीचे लिखना है स्कैम इलेवन। तो वो दोनों के दोनों चीजें यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं और इसके कलर को हम लोग यहाँ से चूज करके इसको कर लेते हैं और इसको कमांड टी से इसको रोटेट करते हैं कुछ इस तरीके से। Then हम लोग क्या करेंगे कि एस को लिखने के लिए फिर से ये जो टाइप टूल है उससे यहाँ पर एस लिख लेंगे और इसके कलर को यहाँ से कर लेंगे व्हाइट। ये लिखने के बाद आप लोगों को सिंपली इसको इसके साइज में एडजस्ट करना है, इस डी के साइज में। वो होने के बाद आप लोगों को सिंपली इसको ऑफ करना है। Then ये जो ब्रश टूल है इससे आप लोगों को ये वाला ये वाला आप लोगों को सिलेक्ट करना है, रेस्टराइज कर लेना है। Then आप लोगों को सिंपली इसको यहाँ से कलर करके इस डी को हटा देना है यहाँ से। वो हो जाने के बाद इस एस को सिर्फ और सिर्फ ऑन कर देना है और इस इलिप्स के ओपेसिटी को 80% कर देना है, इसके ओपेसिटी को भी 80% कर देना है। कुछ इस तरीके का दिखाई दे रहा है और इसको अराउंड 70 परसेंट करके देख सकते हो तो फिर ठीक रहेगा। अभी हम लोगों को यहाँ पर वो ऐड करना है, दूसरा जो स्कैम ऐप है उसको यहाँ पर डालना है। तो इसको यहाँ पर इंपोर्ट करते हैं और इसको यहाँ से एडजस्ट कर लेना है। वो कुछ इस तरीके का एडजस्ट हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली इसके ब्लेंडिंग ऑप्शन को कर देना है मल्टीप्लाई। और अभी हम लोगों को ये जो है इसको सिलेक्ट करना है, इसको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर लिखना है स्कैम 365। इसके कलर को कर देना है ये वाला कलर, इसके पीछे का जो नंबर्स है उनके कलर्स को कर देना है ये वाला colour. And then command T से इसको करना है रोटेट और इसको यहाँ पर डाल देना है कुछ इस तरीके से। इसको आप लोग थोड़ा सा एडजस्ट करके देख सकते हो अपने हिसाब से। ये हो जाने के बाद इसको ऑफ करना है, इस लेयर को सिलेक्ट करना है, ये जो इरेजर टूल है इसको सिलेक्ट करना है, इसको रेस्टराइज कर लेना है। Then इसको इरेज कर देना है। ये इरेज हो जाने के बाद आप लोगों को सिंपली इसको ऑन करना है और इसके ओपेसिटी को, इसके ओपेसिटी को नहीं, इस इलिप्स के ओपेसिटी को 80% कर देना है। तो यहाँ पर सारा कुछ अच्छे तरीके से एडजस्ट हो जाने के बाद हमारा जो थंबनेल है वो कुछ इस तरीके का बन चुका है, यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर मैं अगर इस फायर वाले इमेज को ऑफ कर देता हूँ तो कुछ इस तरीके का हुआ है और एग्जैक्टली सेम लग रहा है। आपको क्या लग रहा है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। और मैं अगर अपने इमेज के जगह उनका इमेज यूज करता हूँ then कुछ इस तरीके का हो जाएगा। इसको ऑन करते हैं, ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से सब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं, इसको यहाँ से कर लेते हैं मास्क। ये जो इरेजर टूल है इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और इसको कर देते हैं इरेज। और मैं इसको लेकर चले जाता हूँ और इसके ब्लेंडिंग ऑप्शन के अंदर ड्रॉप शेडो को ऑन कर देते हैं। तो मैं अगर अपना इमेज ऑफ कर देता हूँ तो कुछ इस तरीके का थंबनेल आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो आप लोगों को कैसा लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। ये वाला मेरे इमेज से कैसा लग रहा है और ये वाला उनके इमेज के साथ है और कौन सा थंबनेल क्यों अच्छा लगा है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। और यहाँ पर मैं अगर और एक ग्रेडियंट डाल देता हूँ तो कुछ इस तरीके का देखने को लगेगा। और इसको यहाँ पर कर देते हैं मल्टीप्लाई और इसको लेकर चले जाते हैं इन सब रेक्टेंगल्स के पास और इसको कमांड टी से अच्छे तरीके से एडजस्ट करते हैं। ओपेसिटी को अराउंड 70% कर देते हैं या फिर 60% करके देखते हैं। तो कुछ इस तरीके का थंबनेल बन चुका है। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना कि कौन सा थंबनेल आप लोगों को सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। तो यहाँ पर मैं उनका थंबनेल भी यहाँ पर इंपोर्ट करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो ये वाला उनका थंबनेल है। तो यहाँ पर हम लोग अगर इंपोर्ट करते हैं, इसको ऊपर लेकर चले जाते हैं, तो ये वाला मेरा बनाया हुआ थंबनेल है और ये वाला उनका थंबनेल है। तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना कि क्या ये दोनों थंबनेल्स एग्जैक्टली सेम लग रहे हैं या फिर नहीं। और मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट किसी और वीडियो में। तो ये रहा फाइनल आउटपुट इस थंबनेल ब्रेकडाउन वीडियो का। और अभी जो आप लोग थंबनेल देख रहे हो वो मैंने क्रिएट किया है और ये रहा ध्रुव भैया का। और इन दोनों थंबनेल्स में से आपको सबसे ज्यादा कौन सा पसंद आया है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना, और उसके पीछे का क्या रीजन है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। और मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट किसी और ऐसे ही इंपॉर्टेंट ट्यूटोरियल वीडियो के साथ। और तब तक आप मेरे राइट साइड वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों को टाइटन सबमर्सिबल वाला जो उनका वीडियो है उसका अगर थंबनेल क्रिएट करना चाहते हो then उसका ब्रेकडाउन मैंने राइट साइड वाले वीडियो पर किया है, तो उसको आप लोग चेकआउट कर सकते हो। एंड आप लोग मेरे लेफ्ट साइड वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों को अभी न्यू यूट्यूब चैनल में जो text popup highlight animation show होता है उसको आप लोगों को क्रिएट करना है प्रीमियर प्रो में, then वो आप लोग वीडियो चेकआउट कर सकते हो। और मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट किसी और वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.